हेलो एवरीवन, कई बार कंफ्यूजन में लोग रहते हैं कि अपने घर के दरवाजे पे किस कलर का फुटमैट रखना चाहिए, क्योंकि डायरेक्शन के अकॉर्डिंग अगर हम फुटमैट रखते हैं तो हमारे घर में जो एनर्जी का फ्लो आता है वो मेनली मुख्य दरवाज़ा से आता है। तो अगर हमारे घर के मुख्य दरवाजे पे Vastu के अकॉर्डिंग कलर हो या मुख्य दरवाज़ा Vastu के अकॉर्डिंग हो, साफ़ सुथरी हो और वहाँ का कलर भी डायरेक्शन के अकॉर्डिंग हो, तो हमारे घर में पॉजिटिव एनर्जी का फ्लो बना रहेगा। तो अगर आपके घर का मुख्य दरवाज़ा उत्तर के डायरेक्शन में है, मतलब नॉर्थ के डायरेक्शन में है, तो आप वहाँ पे ब्लू फुटमैट का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके घर का मुख्य दरवाज़ा ईस्ट और पूरब की दिशा में है तो आप ग्रीन या हरे कलर का फुटमैट यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका घर का मुख्य दरवाज़ा साउथ के साउथ या फिर दक्षिण की तरफ है तो आप वहाँ पे pink, red, brown, yellow colour का फुटमैट यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके घर का मुख्य दरवाज़ा पश्चिम और वेस्ट के साइड में है, डायरेक्शन में है, तो आप वहाँ पे ग्रे, वाइट और येलो कलर का फुटमैट यूज़ कर सकते हैं। अगर आप Vastu के अकॉर्डिंग या जो मैं बता रही हूँ उसके अकॉर्डिंग आप यूज़ करते हैं फुटमैट, तो आपके घर में कभी भी निगेटिविटी नहीं आएगी और पॉजिटिव एनर्जी का फ्लो हमेशा बना रहेगा। Thank you so much.